कई अ वीडियो में बात करने वाली हूं leashले कर बहुत सारे मेरों को कमेंड्स आ रही कि यह प्रेगनेंसी में बहुत ज़ाद़ा भूख लगने का क्या संकेत हो सकता है प्रेगनेंसी में अगर बहुत जदा भूँक लगता है तो इससे क्या जेपे जेंडर को डिलेट कर सकते हैं क्या इससे जेंडर को जोड़ सकते हैं रहे स्प्रिजिस जदा फर्स्ट फॉर्ब प्रेगनेंसी में क्या होता है जब आपकी फस्ट reven스터 चल रही यानि कि शुरू से तीसरे महीने के बीच में आपको तो भूख का नाम भी नहीं रहता है क्योंकि उसमें बहुत जादा आपकी हर्मोनल इंबैलेंस हो रही होती है जिसके करान आपको मेटिंग पेट में थोड़ी मुड़ी दर्द या माथे में चकर ऐसे समस्या आपको होती िस्ट होती है वहीं प्रेगनेंसी के चौटे महीने यानि की घर में बेवी का फ्रक्राई का उसमें वहली START हो जाता है NICK पूमेटिंग में कम हो जाता है या नहीं होता है उस समय आपको होने लग जाती है क्योंकि उस ऒएविख अपके बॉड़ी को बहुत ज्यादा inצिक जरूर्त राके design जब मैब टॉड़ी को इनर्जी चाहिए चाहिए जाहिर से बता है आपकर आपके बॉड़ी नहीं से और दुगुर्णह महसूस वह क्योंकि आपके इनरज़ी के दवारा कि गर्ष में तरीकी से पिरोब एंप कद शार पहरां चदूनिकर मेहने के तो जाहीर सी बात है कि जडरी आपकी pregnancy के second trimester के भूख की समस्य हो जाती है यानि कि भूख बहुत जादा आपको लगने लग जाती है हर एक घंटे में आपको फूख फील होती है तो यह अच्छी pregnancy यानि healthy pregnancy की निसानी होती है इससे कोई gender को नहीं जोड़ सकते हैं कि आपके गर में लड़का है या लड़की भूख लगना pregnancy में अच्छी बात होती है क्योंकि भूख लगेगी अगर आप अच्छी nutrition लेंगे अच्छी डाइट लेंगे healthy diet लेंगे तो आपके बोड़ी में energy आएगी आपके बोड़ी अच्छे तरीके से react करेंगी और आपके बोड़ी के नुसार आपके जोगर में सबस्क्राइब जरुदेगा thank you thanks for watching